जय हिंद। देखिए, वायुयान में कौन सा fuel डाला जाता है और जब ऊंचाई पे हवा जहाज़ जाती है तो उसके पीछे व्हाइट कलर की पट्टी क्या बन जाती है? तो देखिए, हवाई जहाज़ में जितना भी fuel भरा जाता है वो इसके विंग्स में रखा जाता है, क्योंकि इसका विंग्स खोखला होता है और वो उसके लिए fuel टैंक का काम करता है। छोटे एयरपोर्ट पर हवाई जहाज़ में जहाज़ भर fuel भरने के लिए इस तरह से एविएशन fuel के टैंकर घूमते हैं। लेकिन बड़ा एयरपोर्ट होता है, जैसे दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, ऐसे बड़े एयरपोर्ट पर जो जहाँ जहाज़ें खड़ी रहती है, रनवे के बाद जहाँ एप्रन में जहाज़ें या रैंप के बाद खड़ी रहती हैं, तो जहाज़ की ज़मीन के नीचे से ही टैंक की सप्लाई रहती है। यहाँ से पाइप जोड़ दिया जाता है। ये बस जो है इसके अंदर कोई भी fuel नहीं है। बस क्या करता है, इसे पाइप से जोड़ के इसे प्रेशर जनरेट करता है। ये प्रेशर के थ्रू इसमें जहाज़ में ये भर दिया जाता है। तो ये प्रेशर सिस्टम वाला होता है ना, ये बड़े एयरपोर्ट पे ही मिलेगा। रेड कलर की ऐसे पट्टी रहेगी, यहाँ से पाइप को जोड़ दिया जाएगा और इस पाइप को जब इसमें से जोड़ दिया जाएगा तो इस ट्रक के अंदर केवल प्रेशर जनरेट करता है, जो कि इसके अंदर से fuel को खींच के इसमें विंग्स में इसके डाल सके। तो ये व्यवस्था केवल बड़े एयरपोर्ट पर होती है। जहाज़ में जो fuel डाला जाता है वो इसके विंग्स में होता है, आउटर, इनर, सेंटर, फिर इनर और आउटर विंग्स में ही भरा जाता है। fuel भरने से पहले उसके अंदर से पहले वाटर को चेक किया जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा ड्रॉप करा के इसमें से कि इसमें कहीं वाटर के ड्रॉपलेट तो नहीं है, ताकि ताकि पहले से कोई दुर्घटना से रोका जा सके। उसके बाद fuel भरने से पहले इसको एक किसी न किसी अर्थिंग से जोड़ दिया जाता है, क्योंकि हवाई जहाज़ जब बहुत तेज़ी से उड़ान भरता है और लैंड करता है तो उसके चारों ओर स्टैटिक चार्ज जमा हो जाते हैं, इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं, तो वो इसके रास्ते चले जाते हैं, अदरवाइज छूने पे बॉडी पे करंट मार सकता है। हवाई जहाज में जब fuel भरा जाता है तो इसमें मेन fuel टैंक यहाँ हो जाते हैं। इसके अलावे एक सर्ज टैंक होता है कि जब कभी टेम्परेचर बढ़ने से fuel फैलता है तो उसको जगह देता है। इसके अलावा एक वेंट टैंक होता है। वेंट टैंक में क्या होता है, एक्स्ट्रा fuel होने से वहाँ से वो ड्रेन होकर गिर जाता है। और इसको जहाज के नेविगेशन डिस्प्ले के बगल में जो ये इंजन स्टेटस होता है इसके साइड के कॉर्नर पर fuel दिखाता है। यहाँ पे दिखा रहा है चौदह सौ बावन लीटर fuel है और इस fuel का टेम्परेचर पंद्रह डिग्री सेल्सियस है। तो यही कोना पे दिखाता है, उसको हम यहाँ जूम करके दिखा दे रहे हैं। जहाज़ केवल रनवे से ऐसा नहीं है कि टेक ऑफ़ और लैंडिंग के बीच के ही प्रोसेस को कहते हैं, उसमें कई सारे प्रोसेस होते हैं, अलग अलग fuel लगते हैं सब। जैसे कोई जहाज़ यहाँ खड़ा है तो जहाज़ जब यहाँ खड़ा है तो इसको अगर टेक ऑफ़ करना है तो इसको एक मशीन लगेगी पुश बैक, जो इसे पीछे ढकेल देगी यहाँ पर, क्योंकि जहाज़ अपने इंजन से पीछे जा सकता है लेकिन जाता नहीं है, क्योंकि उसे इंजन पर गलत इफ़ेक्ट पड़ता है। उसके बाद से ये टैक्सी वे पे जाएगा, पीला पट्टी टैक्सी वे की होती है। फिर टैक्सी वे से होते हुए अब ये रनवे पर जाएगा। अब यहाँ जाके रनवे पे हो जाए, उसको एटीसी क्लियरेंस मांगेगा। ये व्हाइट पट्टी जितना देख रहे हैं, ये रनवे है। पीला पट्टी जो होता है वो टैक्सी वे होता है, जहाँ खड़ी रहती है जहाज़ उसको एप्रेन बोलते हैं यहाँ पर। अच्छा मेंटेनेंस में जाती है तब वो हैंगर में जाती है, अदरवाइज़ में एप्रेन या फिर रैंप पे होती है यहाँ पे। अब यहाँ से वो टेक ऑफ़ कर जाएगा। तो इस दौरान जो ये पुशबैक हुआ था और ये गया था, तो इसे हम कहते हैं टैक्सी। तो जहाज़ जब रनवे पर रहती है, मतलब तो जैसे देखिए ये एप्रेन से खड़ी होकर निकलेंगे सब, और ये सब लाइन अप होके आ रहे हैं सब, किसके लिए? इस रनवे के लिए। तो इस दौरान के पूरे सफ़र को हम टैक्सी कहते हैं। तो इसके लिए जो fuel रखा जाता है उसे हम टैक्सी fuel कहते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा fuel जलता है, ज़्यादा नहीं जलता है यहाँ पर। टैक्सी fuel के बाद जब जहाज़ रनवे पर से टेक ऑफ़ कर जाता है, रनवे से टेक ऑफ़ करता है, तो टेक ऑफ़ के बाद जब तक लैंड नहीं करता है, इस बीच जहाज़ का जो सबसे लंबा दूरी होता है, इसी को कहते हैं मेन fuel या ट्रिप fuel. जहाज़ का मेन fuel को ही ट्रिप fuel कहते हैं। ये टेक ऑफ़ से लेके लैंडिंग तक का होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जहाज़ टेक ऑफ़ से लैंडिंग के बीच में अगर मान के चलिए किसी ने बोला कि हाँ दिल्ली से पटना के बीच में 6000 लीटर fuel लगेगा, तो कोई ज़रूरी नहीं कि हमेशा ये इतना ही लगे। मौसम खराब होगा तो अन्य लग सकता है। पटना पहुंच गया, पता चला पटना एयरपोर्ट पे पहले से ट्रैफिक है तो उसको ऊपर ही घुमाएगा, तो कुछ एक्स्ट्रा fuel चाहिए होता है। तो जब टेक ऑफ़ के बीच मेन fuel यानी ट्रिप fuel के अलावे एक कंटीजेंसी fuel होता है। कंटीजेंसी fuel क्यों होता है कि अगर हवाओं का दिशा विपरीत है या फिर मौसम खराब है, चक्रवात आया है, या फिर जहाज़ को कम हाइट पर उड़ने के लिए एटीसी ने बोला है, तो लो हाइट पर उड़ने पर बादलों का ड्रैग और हवाओं का ड्रैग ज़्यादा होता है, जिस वजह से उसमें fuel कंजम्पशन ज़्यादा होता है। तो ट्रिप fuel के अलावा कुछ एक्स्ट्रा fuel भी डाल दिया जाता है कंटीजेंसी fuel के नाम पे कि भैया मौसम मौसम खराब होगा, रास्ते में ले जाओ एक्स्ट्रा इसको। इस ट्रिप fuel के अलावे भी इसमें एक एडिशनल fuel डाला जाता है, मतलब कुछ और भी fuel एक्स्ट्रा भर दिया जाता है, ये कह के कि लो इसको एडिशनल रखते रहो, क्योंकि मान के चलिए fuel अगर जहाज आ गया पटना एयरपोर्ट पे, यहाँ जगह नहीं है तो उसको ऊपर ही ऊपर घुमाएगा, उसे कहता है होल्डिंग। होल्डिंग पे रखेगा कि भैया अभी तुम घूमते रहो, अभी खाली नहीं है। उसके बाद जब खाली होगा रनवे तब कहेगा उतरो। तो कभी कभी क्या होता है, उतरने के दौरान अचानक पायलट को लगता है कि नहीं नहीं यह गड़बड़ हो गया, थोड़ा मेरा हाइट तो ज़्यादा ही रह गया, हम एक काम करते हैं अगली बार आते हैं, तो उसे कहते हैं गो अराउंड। उतरते उतरते रहेगा फिर वापस घूम जाएगा, तो उसे कहेंगे गो अराउंड। उसमें भी fuel एक्स्ट्रा लगता है तो कुछ एक्स्ट्रा fuel दिया जाता है। कभी कभी क्या होता है, जहाज रनवे पर टच डाउन करा देता है, उतार देता है, लेकिन उसको लगता है कि भैया हमने कुछ ज़्यादा ही दूर उतार दिया, रुकने से पहले ये लड़ जाएगी, एक काम करो वापस उड़ा देते हैं, तो उसे कहते हैं मिस अप्रोच। ऊपरे ऊपरे लेके चल गया गो अराउंड, इसे मिस अप्रोच। तो इसमें भी fuel लगती है, तो कुछ एक्स्ट्रा fuel और भर दिया जाता है उसमें, उसे हम कहते हैं एडिशनल fuel. सब एक ही टैंक में जाता है लेकिन कर दिया जाता है। जैसे आप लोग घर से पैसा नहीं लेके आते हैं कि लो बउआ ये स्कूल का फीस रख लो, ये पॉकेट खर्च रख लो, ये लो कुछ और पैसा रख लो, बीमार पड़ जाओगे तो ऐसे ऐसे करके आपको पैसे दिए जाते हैं ना, तो कुछ एक्स्ट्रा भी दे दिया जाता है। वैसे ही हो गया एडिशनल fuel. इस एडिशनल fuel के अलावे इसमें अल्टरनेट fuel भी रखा जाता है, कुछ और fuel दे दिया जाता है। अल्टरनेट fuel क्यों दिया जाता है?
कि जब कभी भी एयरपोर्ट पे जाते हैं तो हो सकता है कि उस वेद वहाँ इतना हैवी ट्रैफ़िक हो कि वहाँ आपको उतरने के लिए परमिशन ही नहीं दे, कहे कि दूसरे शहर में जाके उतर जाइए। या फिर मेंटेनेंस का काम चल रहा हो, एयरपोर्ट खराब हो, विजिबिलिटी एकदम कम हो, अक्सर देखेंगे ठंड के मौसम में कि इस एयरपोर्ट पर नहीं, आप दूसरे एयरपोर्ट पर उतरिए। तो दूसरे एयरपोर्ट पर जाने के लिए भी चाहिए ना fuel की ऊपर कहेगा कि भैया हम fuel लेके नहीं आए थे तो उस उस एक्स्ट्रा fuel को हम लोग कहते हैं अल्टरनेट fuel. उसमें डाल दिया जाता है कि दूसरे शहर पर भी जाके तुम लैंड कर सकते हो। इन सब के अलावे जहाज़ को 30 मिनट तक यानी आधे घंटे तक एक्स्ट्रा उड़ने भर का fuel डाल दिया जाता है, जिसे हम लोग कहते हैं रिजर्व fuel. रिजर्व fuel जब भी काम आएगा, जब इमरजेंसी होगी तब। सारा fuel खत्म, अब उसको पास महज आधे घंटे और उड़ान भरने के लिए fuel बचा है। तो ऐसे fuel को हम रिजर्व fuel कहते हैं। ये बहुत रेयर केस में ही इसका यूज़ किया जाता है। तो जहाज़ में जितना fuel होता है, उस fuel को हम कहते हैं ब्लॉक fuel. ब्लॉक fuel छह टाइप के fuel से होता है। इसका कुछ taxi fuel, trip, contingency, additional, alternate and reserve fuel. इन जितना fuel बताए इन सबको जोड़ देंगे तो उसे कहते हैं ब्लॉक fuel. तो जहाज़ कितने fuel को लेके जाता है? ब्लॉक fuel को, ताकि वो अपने ब्लॉक टाइम पर अपना उड़ान भर सके। अब ब्लॉक टाइम क्या होता है? देखिए, ब्लॉक fuel तो जितना fuel का कंजम्पशन होता है लैंडिंग से लेके टेक ऑफ़ से लैंडिंग के बीच में, उसे हम लोग ब्लॉक fuel कहते हैं। ब्लॉक टाइम क्या होता है? जहाज़ की हर एक स्टेप जितना वो समय बिताया रहता है उसे हम ब्लॉक टाइम कहते हैं। जैसे जहाज़ अपने रनवे पे यहाँ खड़ा रहेगा तो खड़ा रहेगा तो उसे पहले एक टैक्स पुश बैक किया जाएगा, तो उसमें किस fuel जाएगा उसे पीछे ढकेल दिया जाएगा ताकि अब वो सीधे जा सके। इसके बाद ये टैक्सी वे पे जाएगा तो फिर टैक्सी आउट, टैक्सी वाला फ़ेज़ आ गया। उसके बाद ये टेक ऑफ़ करेगा तो टेक ऑफ़ फ़ेज़ हो गया। उसके बाद क्लाइंब करेगा और ऊपर जाएगा। क्लाइंब के बाद आता है अगला स्टेप आता है क्रूज। अब ये सीधा उड़ता है। क्रूज में ही सबसे ज्यादा टाइम होता है, जहाज़ सबसे ज्यादा समय अपने क्रूजिंग टाइम देता है। यहाँ जहाज़ में कोई दिक्कत नहीं आती है, टर्बुलेंस भी बहुत कम देखने को मिलता है। इसी समय सारे एयर होस्टेस खाना वगैरह परोसती हैं, इसी में सबसे ज़्यादा समय बिताया जाता है। फिर जब रनवे एयरपोर्ट से लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर दूर रहते हैं, डेढ़ सौ से दो सौ किलोमीटर, तो पायलट उतरने की तैयारी करता है और बोल देता है we are going to descend. अब उसके बाद क्या नंबर आता है, छठवां नंबर डिसेंट का। अब धीरे धीरे पायलट नीचे उतरता है। डिसेंट के बाद एयरपोर्ट के पास वो होल्डिंग आ जाता है। होल्डिंग मतलब वो चक्कर लगाता है कि अब कौन से डायरेक्शन से उतरना है। उसके बाद जैसे उसे क्लियरेंस हो जाता है वो अप्रोच करता है। अप्रोच मतलब एकदम लाइन अप हो जाता है रनवे के सीध में कि अब उसे उतर जाना है। और उसके बाद वो क्या कर देता है, लैंडिंग यानी टच डाउन कर देता है। टच डाउन करने के बाद अब उसको जहां जिस गेट पे बोला जाता है लगाने के लिए, उसे टैक्सी इन करके उसे अपने तयशुदा गेट के हिसाब से लगा देता है। यानी ये 10 स्टेप में टोटल जहाज के फ़ेज़ में बांटा गया है। इन दसों स्टेप को जब हम मिला देते हैं तो उसे हम कहते हैं ब्लॉक टाइम। तो हवाई जहाज जैसे इंजन स्टार्ट होता है तो टोटल 10 फ़ेज़ में जाता है ब्लॉक ब्लॉक टाइम, और इसमें जितने fuel लगते हैं उसे हम लोग ब्लॉक fuel कहते हैं। तो ब्लॉक fuel में ये छह fuel आएँगे, और ब्लॉक टाइम में ये 10 स्टेजेज आएँगे हवाई जहाज़ की 10 स्टेज, इसी स्टेज में पूरी हवाई यात्रा कंप्लीट होती है। fuel डंपिंग या जेटिसन क्या होता है? टेक्निकल भाषा इसे जेटिसन कहते हैं या इसे ऐसे नॉर्मल भाषा में fuel डंपिंग कहते हैं। देखिए, जो fuel होता है वो विंग्स में होता है और विंग्स में fuel के वजह से विंग्स काफ़ी भारी हो जाते हैं, जहाज़ के विंग्स काफ़ी भारी हो जाते हैं। तो जहाज़ जब टेक ऑफ़ करता है तो उसकी स्पीड कम होती है और टेक ऑफ़ कर जाता है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, टेक ऑफ़ के कुछ ही समय बाद टेक्निकल खराबी या किसी इमरजेंसी की वजह से जहाज़ को दोबारा लैंड कराना होता है। तो इस जहाज़ में इतना fuel भरा होता है, इतना ज़्यादा कि उतने fuel को लेकर अगर ये रनवे पे उतरा तो इसका विंग्स के नीचे कोई तो सपोर्ट होता नहीं है, विंग्स तो हवा में ऐसे रहता है और इतना भारी लेकर अगर रनवे पे उतरा तो विंग्स टूट जाएगा और सारा fuel बाहर निकलेगा, आग लग सकता है। इसलिए बड़े जहाजों में जिसमें fuel ज़्यादा होता है, जिसमें जैसे चार इंजन वाले जहाज़ हो गए, तो ये चार इंजन वाले जैसे बड़े जहाज़, इसमें fuel को हवा में ही गिरा दिया जाता है। उतरने से पहले हवा में fuel को डंप कर दिया जाता है, जिसे हम fuel डंपिंग कहते हैं। और fuel डंप करके विंग्स जब हल्का हो जाता है तब उतारा जाता है। लेकिन छोटे जहाजों में fuel डंपिंग की व्यवस्था होती ही नहीं है, क्योंकि उसमें fuel कम ही होता है और वो fuel लेके उतर सकते हैं। लेकिन बड़े जहाजों में जेटिसन यानी fuel डंपिंग की जाती है ताकि वो सेफ़ लैंड हो सके हल्के वेट के साथ, नहीं तो विंग्स टूट जाएगा। हवाई जहाज़ का जो विंग्स होता है इसे खोखला बनाया जाता है। ये खोखला एरिया होता है, इस खोखले एरिया में चैम्बर्स होते हैं घुसने के लिए। जैसे देखिए काफी टफ वर्क होता है इसमें घुसने का, और अलग से ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाया जाता है। और इसमें कई चैम्बर होते हैं, जैसे एक ये चैम्बर है, एक ये चैम्बर है, ऐसे करके कई सारे इसमें चैम्बर बटे होते हैं। जैसे देखिए एक चैम्बर में ये आदमी घुसा हुआ है, तो ऐसे ऐसे कई चैम्बर बने होते हैं विंग्स के ऊपर। यहाँ पे इसी में टोटल fuel को रखा जाता है। ये इसके अंदर यहाँ पर इसमें जंग ना लग जाए इसलिए fuel के अंदर ही ऐसे केमिकल मिला दिए जाते हैं कि इसके अंदर किसी भी तरह का जंग न लग सके। fuel को विंग्स में ही भरा जाता है क्योंकि विंग्स खोखला जगह होता है, उसका यूज किया जा सकता है। दूसरा एक और रीजन होता है fuel को विंग्स में भरने की, क्योंकि जब कभी भी अगर आग लगेगी तो पैसेंजर जो होते हैं ये बीच वाले हिस्से को फ्यूजलार्ज बोलते हैं, तो पैसेंजर जो बैठे होते हैं वो फ्यूजलार्ज में होते हैं। तो विंग्स में fuel रखने से आग की लपट जो होती है वो पैसेंजर से दूर रहेगी, पहला रीजन। दूसरा रीजन होता है फायर से बचना पहला हो गया, दूसरा बैलेंस बनाना। जहाज़ के बीचों बीच में सामान रखा होता है, पैसेंजर रहते हैं, पायलट, एयर होस्टेस, सारा वज़न बीच में, तो साइड में भी कोई वज़न होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? सारा वज़न बीच में आ जाएगा तो डिसबैलेंस हो जाएगा। तो एक वेट बैलेंस करने के लिए भी fuel को हम लोग विंग्स में रखते थे। तीसरा क्या होता है, प्रेशर को बैलेंस करने में। फ्यूजलार्ज में ही पूरे आदमी सारा सामान वगैरह रखा होता है, जिस वजह से इस पर प्रेशर ज़्यादा लगता है। और अगर fuel खोखला रहेगा तो fuel ऐसे मुड़ जाएगा, हवा में ऐसे fuel मुड़ जाएगा। तो हवा में fuel ना मुड़े इसलिए fuel में जब हम हवा में विंग्स मुड़ जाएगा विंग्स अगर हवा में मुड़ गया तो इसे सीधा करने के लिए विंग्स में fuel भर देते हैं, जिस वजह से विंग्स ठीक हो जाता है और पूरा प्रेशर मेंटेन रहता है, जिस वजह से इसे हम लोग विंग्स में ही भरते हैं। हवाई जहाज़ एक लीटर में कितने किलोमीटर जा सकता है, अर्थात कितना माइलेज देता है, ये डिपेंड करता है कि मौसम कैसा है, हवाई जहाज़ किस साइज़ का है और हवाई जहाज़ के अंदर कितने लोग बैठे हैं। अगर ठसम ठस पूरा भर गया है तो माइलेज कम हो जाएगा, मौसम खराब है तो भी माइलेज कम हो जाएगा, ज़्यादा हाइट पे उड़ रही है तो हवाओं का ड्रैग कम रहेगा, माइलेज ज़्यादा देगा। तो इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है। हालाँकि ऐसे कहा जाता है कि मिडिल श्रेणी का जहाज़ 12 लीटर तेल जलाता है तब जाके वो एक किलोमीटर दूरी का सफ़र तय करता है, तो काफ़ी ज़्यादा fuel कंजम्पशन होता है। इसलिए आप देखिएगा इस fuel को बचाने के लिए विमान कंपनी ज़्यादातर एयर होस्टेस लेडीज़ को ही रखते हैं लोग, क्योंकि ना एयर होस्टेस और पायलट ये जहाज़ का अंग होते हैं, पैसेंजर जहाज़ का अंग नहीं है। कोई मोटा पैसेंजर आ सकता है, कोई पतला आ सकता है, लेकिन एयर होस्टेस पायलट तो जहाज़ के ही अंग है। इसलिए महिलाओं को इसलिए रखा जाता है क्योंकि महिलाओं का वजन हल्का होता है, जिससे कि हमेशा से एक कम वेट, एक कम कम वज़न को लेकर जहाज़ उड़े, उससे काफ़ी fuel की बचत होती है। आजकल तो एयर होस्टा भी मिलने लगा है सब जहाज़ में, तो एयर होस्टेस के रखने से थोड़ा होता है। दूसरा, लड़कियों का स्वभाव जो होता है वो थोड़ा सा मतलब आराम से बात करती है सर। एक दो बार तीन बार कोनो चीज़ मांग दीजिएगा, पानी चाहे तो ज़्यादा गुस्सियाएगी ना, आदमी चार को इसे देखने लगेगा गुस्सिया के। हालाँकि उनको ट्रेनिंग दिया जाता है कि अच्छे से बिहेव करें। कुछ कुछ पैसेंजर लोग भी अजीब बदतमीजी करने लगते हैं। वो एक जहाज़ के एम्प्लॉई हैं, वो किसी के नौकर नहीं है, तो उन्हें एम्प्लॉय की तरह ट्रीट करना चाहिए कि उनका काम है आपको सर्व करना, आपको इमरजेंसी में हेल्प करना, आपके नौकर नहीं है। तो हमें भी उनके साथ बिहेव करना चाहिए। हमें जैसा बर्ताव हमें चाहिए तो पहले हम दूसरों के साथ भी वैसा ही बर्ताव करें ताकि रिटर्न में भी हमें मिले। सबका एम्प्लॉय होते हैं तो कई बार उनके साथ पैसेंजर भी बदतमीजी करने लगते हैं। हवाई जहाज़ जब जाता है तो पीछे ये व्हाइट व्हाइट कलर का ये जो पट्टी छोड़ देता है, ये क्या होता है? देखिए, हवाई जहाज़ का जो ये होता है इंजन स्टेटस, इसमें दिखाता है इंजन कितने पावर पे चल रहा है। जैसे ये इंजन इंजन नंबर जो लेफ़्ट साइड का इंजन है वो इक्कीस परसेंट पर और इधर वाला भी इक्कीस परसेंट पर, लेकिन इंजन का टेम्परेचर कितना एग्जॉस्ट छोड़ रहा है तो चार डिग्री सेल्सियस, चार डिग्री इतना गर्म टेम्परेचर छोड़ रहा है। और जबकि हवा में जो स्ट्रेटोस्फीयर होता है, जब विमान पैंतीस हजार से छत्तीस हजार फीट की ऊंचाई पर जाती है तो उस समय बाहर का टेम्परेचर यानी हवाई जहाज़ के बाहर का टेम्परेचर माइनस चालीस से माइनस साठ डिग्री सेल्सियस रहता है। यानी बाहर इतनी ठंड रहती है कि आदमी मर जाएगा, कश्मीर फेल है उतना ठंडा रहता है और उस बाहर के वातावरण में, और उससे हवाई जहाज़ गुजरता है। तो इंजन जब धुआँ निकलता है तो उसमें वाटर ड्रॉपलेट्स भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। जैसे हम लोग अपना एग्जॉस्ट यानी जो सांस छोड़ते हैं तो उसे भी तो एग्जॉस्ट कहते हैं। तो हमारा शरीर है सैंतीस डिग्री सेल्सियस पे, लेकिन ठंड के दिन में हमारा वातावरण हो जाता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। कई बार हम लोग के यहाँ ठंड के समय में मौसम चला जाता है ज़ीरो डिग्री, जबकि शरीर के अंदर है सैंतीस डिग्री। तो हम लोग जब अपना एग्जॉस्ट यानी जब हम अपने से एयर एग्जॉस्ट करते हैं तो इसमें वाटर ड्रॉपलेट बाहर निकल के जम जाते हैं। तो ठंड के दिन में आप भी फील किए होंगे ऐसे जम जाता है। तो जैसे हमारा भाप जम जाता है ठंड के दिन में तो सैंतीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर बारह महीना ठंडी का दिन रहता है, माइनस चालीस से माइनस साठ, उसका भी धुएँ के अंदर का वाटर ड्रॉपलेट जम जाता है। जैसे हमारा सांस कुछ देर बाद हट जाता है, ऐसे ठंड के दिन में बचपन में किए होंगे, देखते हैं कितना देर रुकता है, तो तनिए सा धुआँ छोड़ते हैं हम लोग तो तनिए सा रुकेगा। हवाई जहाज़ तो भर भर धुआँ छोड़ता है तो तनी देर तक रुका रहता है हवाई जहाज़ का। तो ये बस एग्जॉस्ट है, ठंड होके वो थोड़ा क्रिस्टली रूप ले लिया और कुछ नहीं है ये। हवाई जहाज़ में जो fuel भरा जाता है उसे जेट fuel कहते हैं। जेट fuel जो एविएशन जेट fuel जो होता है, एविएशन गैसोलीन, छोटे जहाजों में एविएशन गैसोलीन जैसे सेसना जहाजों में भरा जाता है। इसमें fuel जो भरा जाता है विंग्स के ऊपर से भरा जाता है और इंजन तक ये जो fuel आते हैं पहुंचते हैं, ये ग्रेविटी फीडिंग द्वारा पहुंचते हैं। इसमें fuel पहुंचाने के लिए पंप नहीं लगा होता, ये बहुत छोटे जहाज होते हैं। जबकि बड़े जहाजों में जो fuel भरा जाता है उसको जहाज के नीचे से प्रेशर के द्वारा भरा जाता है। तो जो जहाज में fuel भरा जाता है उसे हम लोग कहते हैं aviation turbine fuel, ATF, aviation turbine fuel. तो ये एटीएफ fuel इस कलर का होता है, देखिए हल्का गोल्डन कलर का होता है, इस टाइप का होता है। इस fuel में क्या मिलाया जाता है, मेनली ये fuel होता है किरोसिन तेल का, मिट्टी तेल होता है किरोसिन। लेकिन इसमें ना दो अलग अलग कुछ चीजें मिलाते हैं। केरोसिन तेल में हम लोग लुब्रिकेंट मिला देते हैं। इसमें हम जानबूझ के ऐसे लुब्रिकेंट मिलाते हैं जो fuel टैंक और इंजन को आराम से लुब्रिकेट करे और दोनों में घर्षण कम हो, तो वो fuel के माध्यम से ही भेज देते हैं। दूसरा, हवाई जहाज़ इतनी हाइट पे जाता है। दूसरा, अलग अलग शहरों से होकर जाता है, दिल्ली से कश्मीर, साइबेरिया जैसा ठंडा, थार मरुस्थल जैसा गर्मी देखता है, मेघालय जैसा बरसात देखता है, तो उसमें बड़ा दिक्कत होता है कहीं fuel जम मत जाए। द्वितीय विश्व युद्ध में हिटलर की सेना का पूरा fuel जम गया था, हवाई जहाज़ नीचे गिरने लगे थे। तो fuel जम ना जाए इसलिए उसमें एंटी फ्रीजिंग के रूप में एथिलीन ग्लाइकॉल मिलाते हैं। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठंड में जमने से, fuel को जमने से रोकने के लिए क्या मिलाते हैं? एथिलीन ग्लाइकॉल मिलाते हैं, जिससे कि fuel जमता नहीं है। अदरवाइज में fuel जम जाता है तो कभी कभी ना जो ठंड वाले शहर में जहाज़ के ऊपर बर्फ़ जम जाता है, तो जहाज़ जब टेक ऑफ़ से पहले उस पर डी आइसिंग किया जाता है, इसे गर्म भाप छोड़ा जाता है ताकि उसके ऊपर का बर्फ़ पिघल जाए, डी आइसिंग हो सके। तो इसे अभी के समय में जितने fuel हो रहे हैं वो एटीएफ fuel हो रहे हैं, jet air aviation turbine fuel होते हैं। इसमें ये सारी चीज़ों को मिलाया जाता है। एविएशन इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा लागत जो आ जाती है वो इसी fuel कंजम्पशन पे होती है। ये 90 से 100 रुपये लीटर के प्राइस पड़ता है। किसी भी fuel का रेट फिक्स नहीं होता, आप ही नहीं कह सकते पेट्रोलियम का क्या रेट रहेगा। पेट्रोल कभी 90 था, पंचानवे, अभी 100 क्रॉस हो गया, कल क्या रहेगा किसी को नहीं पता। ये भी 90 से 100 के बीच में आता है। एयरलाइंस कंपनी को सबसे ज़्यादा दिक्कत इसी fuel के ऊपर होता है यहाँ पर। तो आप फ्यूलिंग का सिस्टम आप समझ गए। हवाई जहाज़ की कई सीरीज़ बना दी है, इसको खत्म ही कर देते हैं। जैसे उधर वाला ट्रेन वाला खत्म कर दिया, हवाई जहाज़ भी खत्म ही कर देते हैं। तो I hope आप इसे समझे होंगे। बाकी upsc और bpsc के क्लासेस कंटिन्यू चल रहे हैं, फिजिक्स के बैच स्टार्ट हो गए हैं। बाकी upsc, bpsc, फिजिक्स सारे बच्चे मन लगा के पढ़ाई कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।